Hello viewers, स्वागत है आपका हमारे चैनल Real Health Care में। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि TADALAFIL टैबलेट लेने के बाद Second Round कितनी देर तक होता है। अगर आप इस क्वेश्चन का सही आंसर जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए ताकि आपसे कोई भी डिटेल मिस ना हो। अगर आपने हमारा Previous video नहीं देखा है जिसमें मैंने बताया है कि पीआरपी थेरेपी की हेल्प से आप कैसे हेयर रीग्रोथ करवा सकते हैं, अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल विजिट करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ये वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Work of TADALAFIL. TADALAFIL का क्या काम है? जो, जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं बता दूं, TADALAFIL का काम आपके लिंग में ब्लड फ्लो को तेज़ करना होता है, जिससे आपको हार्ड इरेक्शन मिलता है। सीधी बात समझे तो अगर आपके लिंग में हार्ड इरेक्शन नहीं आता है या आप अपने इरेक्शन को लंबे समय तक मेंटेन नहीं कर पाते हैं तो ये टैबलेट इस प्रॉब्लम के ट्रीटमेंट में प्रिस्क्राइब की जाती है। अब बात करते हैं TADALAFIL लेने के बाद Second Round का कितना टाइम बढ़ता है, कितनी देर तक कर पाते हैं। इस क्वेश्चन के जवाब से पहले आपको ये जानना होगा कि रिफ्रैक्टरी पीरियड क्या होता है। फर्स्ट राउंड कंप्लीट करने के बाद Second Round के लिए रेडी होने के बीच के टाइम को रिफ्रैक्टरी पीरियड या टाइम कहते हैं। रिफ्रैक्टरी पीरियड हर मेल में अलग अलग हो सकता है। हर मेल में वीर्य रिस्टोरेशन करने की क्षमता अलग अलग होती है। किसी में ये दस मिनट हो सकता है, किसी में ये तीस मिनट, किसी में ये एक से लेकर पाँच से आठ घंटे या एक दिन भी हो सकता है। ये आपके एज और हेल्थ पर डिपेंड करता है। बट टैबलेट खाने से ये टाइम ज़रूर शॉर्ट हो सकता है, क्योंकि टैबलेट से जैसे ही आपकी पार्टनर आपको टच करती है या आप प्ले टाइम के लिए जाते हैं, जैसे ही सेंसेशन आता है आपका लिंग हार्ड इरेक्ट हो जाता है। सेंसेशन तो आ जाता है पर रिस्टोरेशन की प्रक्रिया अभी भी चलती रहती है। और जब आप संबंध बनाते हैं तो इसलिए टाइम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। आपका वीर्य निकलता नहीं है क्योंकि वो रिस्टोरेशन की प्रक्रिया में बिजी रहता है, इसलिए टाइम भी तीस मिनट से पैंतालीस मिनट तक ईजिली जा सकता है। ये टाइम टोटल आपके हेल्थ और स्टेमिना पर डिपेंड करता है। ये टाइम हर किसी में ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि हर किसी की बॉडी अलग होती है। सेम प्रक्रिया बिना टैबलेट के भी होती है, बट टाइम में बहुत फ़र्क पड़ता है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि कैसे Second Round के लिए आप जल्दी रेडी होते हैं और कैसे टाइम बढ़ता है Second Round में टैबलेट के साथ। तो अब बात करते हैं एडवाइस की। मैं यही रिकमेंड करता हूं कि आप टैबलेट लेते हैं या नहीं लेते हैं, दोनों ही सूरतों में टाइम बढ़ता है Second Round का। हाँ, टैबलेट में टाइम थोड़ा ज़्यादा बढ़ता है, आप Second Round ज़्यादा देर तक कर पाते हैं। आप इसको ऐसे समझिए, बिना टैबलेट के रिफ्रैक्टरी पीरियड लॉन्ग होगा बट टाइम थोड़ा ज़रूर बढ़ेगा, और टैबलेट के साथ रिफ्रैक्टरी पीरियड भी शॉर्ट होगा और टाइम भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, ज़्यादा देर तक कर पाएंगे।
तो इसमें किसी को निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बिना टैबलेट के भी जो टाइम है वो नॉर्मल है। लाइफ को अच्छे से एंजॉय करिए, हैप्पी रहिए। तो होपफुली आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट बनाने का। सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट करें ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। अगर आप चाहते हैं मैं किसी और टॉपिक पर भी आपके लिए वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में वो टॉपिक मेंशन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.